नमस्क्र दोस्तों फिर्सेक वर्सवागत है मेरे चैनल विलन टेक्निकल में अर्श्वीर एक नया रिक्षा बना है उसका वीडियो अब लोगों को दिखा रहे हैं और यह रिक्षा बनके तयार हो गया है देखे इस हालत में यहां तक बन गया है किसी भाई ने मंगाया आई यह रिक्षा यह रिक्षा जाएगा पूने बस इतना ही उनको चाहिए था पूरा तयार किया हुआ नहीं चाहिए था इसलिए यही तक बनाये गया है तीन चक्का और स्टेक्चर बनाके इनको दिया जारा है फ्रेम के साथ और इसमें मोटर दिया जाएगा साथ में बैटरी वीटेरी नहीं चाहिए था इसलिए बैठरी नहीं ड़ए गया है कि तो आज के वीटेड़े में आप लोग सब दिखा देंगे वेटेवी दिखाएंगे कुन सा बैटरी इसमेर लगता है तो मोर्टर को दिखाकट देंगे व्यूदिफेंगे तो वडियों में सूरु प्रेकर रिंग है तीनों और इसके अंदर जो एस्पोक लगा है तिल्ली जिसको बोलते हैं यह काफी मोटा है लगबक सीखसे में एक तिल्ली होता है इसमें लोड लेने की शमुता लगबक है और 30-35 स्पीड इसमें चलता है मोटर लग जाने के बाद और इसमें पैडल सिस्टम भी रखा गया है देख सकते हैं और इसका सारा जो स्टेक्टर से काफी मोटा लोगा से बना होता है क्योंकि ज्यादा लोड करी करना होता है जो नौर्माली में रिक्षा ठेला होता है उस इस यह को ब्रेख मानने से रोकेगा इसको बेट लगता इसमें है कि इतना मजूद अब लोगों को देख लग रहा होगा पैर ब्रेक और हाथ ब्रेक दौनों ब्रेक इसमें रहता है ताकि गाडी को पंड्रोल कर सकते हैं कि इस तरह से यह बना हुआ है इसमें अभी पेंट मटख रणा बाकि है जी अवस्ट हो जाएगा तो नया उसले आपर डोलते हैं कि आ में प्रोब सकते हैं कि लेक गाद हो गया है जो पर लगा हुआ है और यह फ्रेम देखिए कि इतना चौड़ा में है काफी मुटा लुहां से बना होता है यह अगला फूस भीजा गया है जो आगे सो देखें कि इसतार साल लग रहा है गाड़ी तो किसी भायों को यह गाड़ी इसतारा के गाड़ी मंगवानी होगी बंगाल से अगर आपनों बहार है तो अप्रों इसतार से गाड़ी बनाके मगवा सकते हैं कुरियर से तो बाड़ी से स्वेज अधा कि खरब नहीं यहां देखिए यह बैटरी इसमें लगता है यह लीद अशिज बैटरी और इसका चारजर कि अजय कमपानी का यह वैटरी है 100 है मॉडल है था चार बैटरी लगता बारा बोल्ट के चार बैटरी लगता है और 48 बोल्ट को charge करने के लिए चारजर है इसक्स एमप्यर का चारजर लगता है इसमें 60 एमप्यर ब accountant को charge करने के लिए है कि बैटरीं जो है connection करके बरबरा बोल्ड गूर करके 48 बनाना है 48 बोल्ट से मोट ने काम करता है और काफी लोड चलता है लगबग ये दुसाल तक चलता ये बैटरी दुसाल के बाद आपको चिंज करना पड़ता है ये चार्जर से चार्ज होता है लगबग चार घंटा इसमें टाइम लगता है चार्ज होने में एक बार चार्ज हो जाएगा तो आपको मानलोजी दीन पर चलेगा इसाद यह हैं है और यह यह मोटर जो इसमें लगने वाला है इसके साथ बैठाए नहीं गया है कि इस सब्सक्राइब नहीं तो बढ़ेगा से स्वेट लेंगे तो बढ़ेगा सुलो करेंगे तो सुलो चलेगा के सारा वाय जो एकानेक्शन कर दिया जाता है ताकि आप लोगों को समझ में नहीं आता है यह भी एफ एर कम्पनी का देख सकते हैं कि 500-7008 का मोटर इसमें लगता है पान सो अट का भी लगता है और साड़े साथ सो अट का भी लगता है तु इस तरह से देखिए रिक्षा तैयर होता है किसी भाई को मंगवा नहीं होगी डिस्क्रिश्चन में जए वह पर नमबर मिलेगा वह पर जाके क्लगार के ब्लोग वंगवा सकते हैं यह गड़ी तैयर ह हो रहा है जो रिक्षा के चक्का से बना होता है यह स्पोकेट है जो पीछे लगता है चैन स्पोकेट इसको भूलते हैं और यह चैन है इसमें काफी मोटा चैन होता है तो यह मोटर गाड़ी में लगने वाला है और उपर का नहीं बनाए गया है उपर के अलग-अलग अदमी क को अलग अलग चीज चाहिए इस तरह से बना सकते हैं बिजनेस करने के लिए जिसको ज्यूष तरह से जरुरूद होता है। कुछ लोग इस तरह से बनाता है , कोई बस्केट बनाता है लोहा से। और rebellion होन लगा रहाता है , शकर र्रक जीन स्वीक हैं मोटर स्क्रैग्वी रगया है , निन वर्यदिरहीं होगि और एक बड़ा हेड़ लाइट जो चावी से ओन अफ होता है और यह लेट हैंड का ब्रेक है इसमें स्विच होता है इस थ्री स्पीड मूड वाला स्पीड इसको बढ़ाएंगे तो मतलब सुलो चलेगा और यह हॉन दिया गया है यह है जो बैट्टी को इंडिकर्शन करता है ग्लास लगा हुआ है बैक ग्लास रिवास पारवाट का बटन भी इसमें पीछे भी चलता है इसको बटन के अ इसको कलरकर इसपीड लगा गया है और तब सिट के पीछे टीक लगाने के लिए उसतव से लोगवाँ से जाली टरिप के बना दिया गए ताकि टरिक लगा सकते हैं तो काफी मजबूत गाड़ी है गाड़ी को अब देखके अब को अंदाजा लग गया होगा कितना मजबूत यह गाड़ी है तो इस तरह के गाड़ी का नए नए वीडियो देखने के लिए मैं चैनल को कbell सब्सक्राइब करते रहिये और एक और नए वीडियो डालेंगे दूसरा ताइब का बना हुआ वह पूरा उपर से मतलब भिसका चैथ लगा हुआ है वीडियो में उसका देंगे अगले overt, अगले वाले वीडियो में तो वीडियो में कि नोटेविशन को जो बटनेव स्कॉन कर लिजे क्योंकि आपको नोटेविशन मिलते रहे हैं यहां देखिए इसके लकडी के ऊपर से लकडी का जो इस्टिक्चर बना रेक शीन लगाया गयाक है darling चलता यह इंडिकेटर और यह preparation लगाया हुआ है दोनों साइड में ब्लॉक कावर इसमें लगाया गया है इसका व्कॉल्मोनी देखी 25 मजबूत है और मोटर जो है चेनल स्वोगट के सीधा होना चाहेगी त्याड़ा नहीं बैठाना है यह मोट कंट्रोलर यहां पर फिक्स किया गया है तो इस तरह के देख देख के आप लोग जो बना सकते हैं ठेला आके भी मिलके भी ले सकते हैं नहीं तो अगर बंगल से बहा अगले वाले वीडियो में इसलिए जो घंटी का बटन है उसको अन कर लीजिए कि उसका नौटिविशन आप लोग को मिलते रहे